सोशल मेडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रही है जिसमें पेरेंट्स अपनी वेडिंग एनिवर्सरी वाले दिन फिर से शादी कर रहे होते हैं लेकिन तभी बच्छी सभी लोगों के सामने जमीन पर लेट कर जोर जोर से रोने लगती है वाइरल वीडियो में देखा जा सकता है कि दुलहा और दुलहन एक साथ स्टेज पर खड़े नजर आ रहे हैं जहां उनकी वेडिंग सेरिमिनी चल रही है वहीं सामने उनकी बेटी जमीन पर लेट कर जोर जोर से रोने लगती है बीच में बच्ची एक बार उठकर उनकी ओर देखती है लेकिन जब उसे लगता है कि उसके पेरेंट्स उस पर ध्यान नहीं दे रहे तो वहें फिर से रोना शुरू कर देती है शादी में आए महमान इस नजारे को देखकर खूब मजे ले रहे हैं और इसकी वीडियो बना रहे हैं इस वीडियो को सोशल मीडिया पर यूजर्स ने खूब पसंद किया अकसर कई ऐसी वीडियोज वाइरल होते रहते हैं जिने देख हम अपनी हसी नहीं रोक पाते इस वीडियो को इंस्टाग्राम पर सारा विक्मन नाम की यूजर्स ने पोस्ट किया वीडियो में आप देख सकते हैं कि शादी में कैसा तमाशा हो रहा है इस वीडियो को शेयर करते हुए उन्होंने इस वीडियो के कैप्शन में लिखा यह एक सच्छी कहानी है हमारी बेटी ने हमारी शादी के दौरान रो रो कर काफी बवाल किया लेकिन हम यह किसी भी तरीके से नहीं चाहते थे वीडियो के आखिर में आप देख सकते है कि बच्ची की मा ने उसे अपनी गोद में ले लिया है जिससे साफ पता चलता है कि बच्छी नहीं चाहाती कि उसके माबाप उसके बिना इस वेडिंग को शुरू करे जैसे ही उसकी माँ उसे गोद में पकड़ती है तो वो बिल्कुल चुप हो जाती है जिसके बाद वो दोनों खुशी-खुशी शादी कर लेते है इस वीडियो को अब तक कई लोग देख चुके है साथ ही कई लोगों ने इस वीडियो को देखने के बाद अलग-अलग तरहा की प्रतिक्रिया भी दी इस वीडियो को लोगों ने अपने अधर सोशल वीडिया अकाउंट पर जम कर शेयर किया आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताए और साथ ही हमारे आम आदमी पेश को फॉलो करे और इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करे कि जादा शेयर को जादा से जादार बताए